हाई फ्रेएंस मेरे हूँ कुसी मैं आज आप लोगों को बताने जा रहा हूँ सितापल उसको इंगलीज में बोलते हैं कस्टाड अपल और सुगाय अपल उसका benefit आप लोगों को बताऊंगा अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा लगा है तो आप मेरे वीडियो को like, subscribe और share किजिए अगर आपको मेरे वीडियो अच्छा नहीं लगता है तो आप comment के जड़ी मुझे बताई मैं आपका comment का जरूर उतर दोंगा यही सिताफल मैं आपको इसका benefit बताऊंगा स्वास्थ्यलाब सिताफल स्वात्मी मीठा है और देखने में एक दिल का आकार जैसा होता है वो बाहर से कठिन और अंदर से नरम और चवाने वाला होता है इसका बूंदा सफे द्रंका और मलाईदर होता है इसमें चमकदार कारलिंग बीच होते है पर थोड़ा जैरिला होते कारण उसको सेबन नहीं कर सकते इसे मिल्सेक और आइस्क्रीम बनाने में इस्तमल किया जा सकता है यह स्वास्थ रहने के लिए सही प्रकार का फल है इसमें प्रोटीन, फाइबर, खनेज, भीटामिन उच है एक सिता फल में लागबाग 237 प्रोटीन होता है सिता फल आच्छे कालोरी के साथ प्रकुतिक सरकरा और स्वादिश फल है यह उन लोगों के लिए अच्छा है जिनने उच गलग्रंथी होते है जो वजन हासी करना चाहते है सिता फल में विटामिन C बहु मात्रा में है जो सरीर में मुक कर्ण का मुकाविला कर सकता है इसके अलावा इसमें विटामिन A है जो की स्वास्थ त्वच्चा बेहतर दुरुष्टी और स्वास्थ बालों के लिए उतम है इसमें म्यागनेसियम है जो रूद रोगी के दिल की रख्या कर सकता है और मांसो पेस्टियों के आरम दिला सकता है सिता फल में विटामिन B6 और पोटास्यम भारी मत्रा में है सिता फल को धूप में सुखा कर चुन बना कर उसका सेबन करने से दांतों ठीक हो सकते है सिता फल के पेड के जाल को दवाईयों बनाने में प्रयक किया जा सकता है इसका जाल दांतों के दाद के कम करने में इस्तमाल किया जा सकता है सिता फल गार में स्पाल रहे ग्रून के मानसिक सायों की प्रणाडी और प्रतिरोधक प्रणाडी के बिकास में मदद करता है गर्भ वस्ता के दोरान सिता फल का रोजाना से बन करने से गर्भ पार के संभवना काफी कौन होती है और बच्चे के जनम के दोरान लीवर का दर भी अपेख्यकरूत कम होता है कई लोग इसे गर्भ वस्ता के समय का चमत कर फल केते है सिता फल बच्चे के जनम के बाद माग के संभ में दूद का अधिक उत्पादन करने में सायायक होता है सिता फल उच्च रख्त चाप का नियंत्रन करने में सायायक होता है सिता फल कोलोस्ट्रोल को कम करने में सायायक होता है ये सरीर में पानी के मात्रा को नियंत्रम करता है ये मांसों फिस्यों की कमजोरी को भी दूर कर सकता है थेंक्यू